मुझा आट पोड़े ही चलो टाइम हो गया कैसे हैं आप लोग वल्कम बाक्ति मैं चानल जहां से व्लॉग एंड करा था ना वहीं से शुरू कर रहे हूं मुझा दो पर कही टाइम था अभी तक लंच वगर करा नहीं था जैसे कि मैंने बताया था शाम को आज एक रिसेप्शन में जाना है तो में अंदर के ओफिस में उ हो स्कूल उपन हुआ कि नहीं कैसी गर्मी है कैसे हाल चाले ताकि मुझे भी आपके बारे में थोड़े बहुत अपडेट मिल सके हम बात कर सकें अज करती यहां तो माहिका जब मुझे怕ने में लगा लेत हैँ मुझे भी तो माहिका लगा न lock's निकाल के लगाना वो टाइम तो हो ही नहीं पाता एंड उसके बाद सारी सिलेक्ट कर रही थी तो यह वाला मैंने सारी निकाला वो क्रीम कलर का मुझे बहुत पसंद था बट मुझे पता था मेरे से खाते टाइम कुछ भी गिर जाएगा मोख्ष को पकड़के और यह यलो वा तो फिट नहीं आता है अभी तो पूर अमनम नेया वाला जो था ना वो मेले लिए वो मने अमजन से ही मगवाय था बहुत जादा पर्फेक्ट मुझे एकदम उसका फिट आया एंड यह पर माहिका का ड्रेस में बोल थी कुछ और पहन ले लेकिन उसको था कि यही बहनना है फाइनली एक और ही पहन के गई लेकिन जैसे बच्चे बोलते था उनकी मर्जी और उसका वही चल रहा था यह बैग ममी ने जो सुटकेस भीजा था आपने देखा होगा इससे पहले दो इससे पहले के व्लॉग में तो यह बैंगल्स और वो जो पाउच था ना उसमें शू माही का के लिए मंगवाय था यूनिकॉन का है उसको तो बहुत पसंद आया था यार यह सारे बैंगल्स ना वहीं पर मैं छोड़ के आगे थी शादी के टाइम से अभी जो भाई के शादी में गई थी ना सोनू के लिए इसके लिए तो वह सारा कुछ मैंने निकाल दिया है अभी उसके बाद मैं हो रही हूं रेडी वो भी कितने वज़े साम पांच साड़े पांच पांच पंदरा ऐसे में मुझे ना बहुत टाइम नहीं लगा इतने में मैंने माही को रेडी करा मोक्ष को रेडी करा बाकि सब को रेडी करा इन उसके बाद जाके मैं रेडी हो रह और चिंद बढ़ी जाता है पूरे फेशल है तो डिकता है पूरे आइब्रो भी मैं उतना आजकल नहीं बनवाती हूं जब देखा अच्छा लगता है अच्छे से मैंने पहले मॉश्यराइजर लगाया आप भी मेकप करने से पहले ना अच्छे से मॉश्यराइजर लगा ना अपने फेस में क्योंकि जितना मॉश्यराइज होगा ना आपका फेस आपका मेकप उतना जादा अच्छा लगीगा साड़ी मैंने पहन लिया बड़ पीछे के तरह फुकता मेरे से लगी नीरा था सब लोग नीचे थी तो जैसे तैसे भी पहना हुआ है बाद में सेट करूंगी पहले मैंने मैक का वहां पे मेकप फिक्सर और प्राइमर जो होता है वो मैंने अप्लाई करा आप चाहो तो कुछ लिंक आपको दे दूँगी आप लोग बाई कर सकते हो ठीक है उसके बाद जैसे भी थोड़ा थोड़ा सेट करते के लिए क्लिए क्रीम लगाने के बाद मैं टाइम दे रहे थी उसके बाद ऐसे फांडेशन शुगर का मैंने लगाया यह मुझे बहुत जाद अच्छा लग यह मुझे बहुत अच्छा लगा था उसके बाद मैंने वही मामात का जो थोड़ा सा लिबाम आता है ना लिप चिक तिंद वूस में से वो जो कोको वाला शेड है मुझे वो तना अच्छा नहीं लगता बढ़ ठीक है तो वह थोड़ा सा लगाया है और उसके बाद मैंने हाथ से ही मैंने ब्लेंड कर दिया आई लाइनर लगाया यह भी मामात का लाइनर है यह भी बहुत अच्छा एक्दम ब्लैक है एंड समच प्रूफ है और आपको इसको निकालने के लिए ना फेस्वर्स करते हैं बहुत ही ज़्यादा आपको में क्या हाल करा था मेरी तो जा ना उस रूम में गई जो उपर वाले घर में दूसरे बेडरूम में क्योंकि लास्ट बेडरूम में ऐसे नहीं है यह वाला बेडरूम में हमने ऐसे लगा कि कोई भी आएंगे तो सो इसी रूम में सोते मोसली भाईका के रूम में तो इसमें लगाया था गर्मी इतनी थी सा ब्रून काइंड आफ शीड है और वह बहुत जादा लॉंग लास्टिंग लुक भी से बहुत अच्छा आता है बस उसके बाद वही मैक का मेक फिक्सर मेने यूज करा एंड लास्ट पर मैं भूल गए थी थोड़ा सा हाइलाइटर लगाने का तो अपने जिस तोड़ा से तो ठीक है फेस इंस्टेंटली चेंज आ जाता है फेस में एक लुक एंड मैने साड़ी भी बहुत अच्छे से भी भाल लिया है आजकल अच्छी बात यह है कि मुझे साड़ी दस मिल में पहन लेती है कोई भी सिल्क साड़ी और कुछ भी मुझे बढ़ा अच्छा लगता ह तो बताओ कैसी लग रहे हुँ में कमेंट सेक्षिन में और कॉछ चीज बहुत लोग बोलते हैं कि मोना मेक अप क्या है तो यही है मेरा मेक अप कर रूटीन अगर कहीं पर जाती हूं पार्टी फंक्शन में उतना अगर नॉर्मल मार्केट में जाती हूं तो कि मोग्ष को में चेंज नहीं करा है मैं उसका टीशिट पैंड उसका टीशिट में रखा हूँ अभी वो सब कुछ गिरा के फिर बरबाद कर देगा और कितना करोगा यसे के लिए यही पहना के में लेकर आई हूं माही का यह रिखा और लिफिक चला गया अगया अगया मैं भी यहरिंग पहनु कि अभी नहीं जब उतरना होगा ना तब पहनू कि मैंने बैग में डाल दिया है ये ना मैं थोड़ा से लंबा वळा लेकर आई हूँ ना ये पुरा खीच लेता है इसी के लिए और क्या हडबडी हडबडी इतना ज्यादा बोलो मत और ये क्या मुझ जा रहें वीजी पी की तरफ दिखना ना मुठी कोई लें वीजी पी इसको ना मैंने ये जो क्या होता है क्या बोलते हो फ्राइस कुछ सा उसको स्नैक्स लेकर आई हूँ मैं एक माही का के लिए तो वही थोड़ा से दिरू बैठता ही नहीं पता नहीं दूसरों के बच्च अट रहें कि एक टार मेले के जाओ उसको बैठना ही नहीं होता है उसको हर चीज में हाथ लगाना या थो नीचे ही चला जाएगगा नीचे बैठ जाएगा यह देखो अभी इसको मेन थोड़ा थोड़ा यह दे रही हूँ ना तो सानकिशा बैठा हूआ हुआ है वरना को रेडी नहीं करा था माइका को तो बोलते वाओ ममा आप तो कितिना प्रिटी लग रहे हो यार प्रस्ते में ऐसे हम लोग फस गये थे करीब हमारा टाइम दिखा था कि 7.45 तो हम लोग पॉंच जाएंगे 6 बज निकले हुए थे लेकिन पॉंच ते पॉंच ते 8 बज गया थ ट्रैपिक उतना नहीं था बट जो एक मैप में कभी कभी रस्ता दिखा देता है शॉट कट के चलते कौन से गली गली के अंदर दिखा देता है वह फस गया थे हम लोग बहुत बुसक्रिशन निकले एंड एक का कमेंट दिख बाह था कि मोना सीट का कवर निकाल लो बहुत गंदा लग रहा इच्छा नहीं लग रहा है आई नो हम भी वेट करें बट परता है क्या है सीट का कवर अभी तो लगा नहीं है हम लोग गय दे लिकिन जो हमको चाहिए थे वह शॉप में आया ही नहीं था इंड उसके भाद से हमें जाने का टाइम नहीं मिल रहा है लगव उसको धर भी नहीं लगेगा बिल्कुल नहीं वो तो पकड़ देता है उतकी यहां पर भी जो स्ट्रीट डॉक्स होते हैं उनके पीछे भाग जाता है मौस्ट उनको पकड़ने के लिए जाने के बाद इतना अच्छा उन्होंने अर्रेंजमेंट करा था बर्ट साइट पॉट बहुत बारिश होने रगे थी वहां पर जैसे हम लोग पहुंचे ना बहुत बढ़ा सा ग्राउंड था तो माही क्या को तो बड़ा मजा रहा था यह सब कुस्त देखे सबसे मिलके बड़ यह बात ही थी थोड़ा सा ना बगीला-गीला सा हो गया था बारिश हो गया था तो है मैं क्या करती हूं क्या नहीं करती बड़ फिर भी में मुझे लगता है जो लोग अंपरिबल होंगे है फिर किसको पूछ के में उनको कैप्चर करती हूं अदर वाइस उतना रही है नहीं पीछे देख रहा है कितना बिजली कड़क रहा है आपे बहुत यार बोलो मत ऐसा पता नहीं चल रहा है कैमरा पे बड़ बारिश हो रहा था अगर आप ऐसे बाहर जाके हम लोगे लिए तो ठीक थे लेकिन बच्चों को लेके चले जागों तो बाल बाल तो गिले ही हो रहा था एंड मुझे थोड़ा से डर लग रहा था कि मुझे थोड़ा से सर्दी वर द करीब नौ ऐसा बज़ गया था यार बहुत नौ साड़े नौ तक तो बज़ी गया था यह लोग आते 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 और बी जादा लेट हो गया था यह डाइपर बैग में नीचे रख देती बड़ इसको बैग में क्यों लगा है पता है वहां पर रखने कोई जगा नीचे बार कितना साधा रड़ी होता है साड़ी बाड़ी पहन के बच्चे के साथ वो डाइपर वैग लो यह रो वो पूरा लुक की चेंज हो जाता है बस उसके बाद कितने वज़े नाइन थर्टी ऐसे में हम लोग ना फिर वहां से निकले मतलब वह जहां से फंक्शन था इन पार्क मेंट उन्होंने कर रखा था और इतनी बारिश होई थी विचारे हां से जो रोड़ रहा है से जो रोड़ रहा है से लिए था और यह रेपर टाइम लागू किछी चिंता नहीं है ला जाते टाइम के मोग सोया नहीं पर कितना ज़्यादा जगा हुआ रह था उसका सोने का 10 बजने का तो हम लोग घर आता थे 11 बज गया था वह वहीं पर कार में सो गया एंड रामस हम लोगा बारिश भी हो रही थी मोख्ष माही का लेकिन वह नहीं सोय थी बिल्कुल हम लोग वापस आये हैं कितना बज़र बता है अभी तो 12 बज़रा है में में मेकप रिमॉफ कर है किया था 11 हाँ 11 बज़रा था 11 बज़रा था था फिर बारिश हो रहती तो निख दो कार मेंने के चिचर लगया जी जितनों के नए कार हो गए उनके हस्मेड बहुँ जादसे का जादसी आट हैश्में को टायटना कर दे मेरे को यसा लगता है वह की पानी जाल रहे हुतने कार गंदा हो गया है अब ही धीड किसी का अपन अपना एक एमोशिनल होता है अटेश्मेंट तो वह वो उन्होंने थोड़ा सा टाइम दिया फिर मोख्ष को सुलाने में वे वी कार में तो फिर दुबारा से जैसे उसका नीद खुल गया है जैसे हम लोग कर आए ना अंदर त बहुत मुश्किल से सुलाई माही काका कल से एन इतना अच्छे से निकल गया यार इसलिए अच्छा लगता है कि गानियर के मैसलव उटक तो सब लोग यूज करते हम नगी तो महां पर फंक्षन में मिरुको इतनी बुरा लग रहा था आने के वाद इतना ज्यादा क्यों बता भर नहीं हो अपाए हम लोग क्योंकि जैसे वाद निकले कि तक भी इतना जादा कुछ नहीं था तुर जानने के लिए भी घहन्ते का रसे दूगह रही परस गया भी लोग फिर वहां पर पहूंचे जैसे इतना बारिश ता और इसा नहीं कि बहुत तेज बार इस ता और आ काड़ा हो चाइशन करता है और इतना अरइजमेंट करते हैं खाना ये वह सारा कुछ गणुड़ी लेकर अचुछ एम प्रयृड टी बहुत encourages तो बाप रे मेकप करो ना तो फेस्टोस करने से पहले अच्छे से कोई भी माइसलर वाटर लेकिए फिर मेकप रिम वर कुछ भी लेकर ना फेस्ट से पहले मेकप उतार लेना उसके बाद जाके जो भी आपका नॉर्मल फेस्टोस ज़ाता है वह यूज करना क्योंकि सिर्फ से आपका मेकप नहीं जाएगा उसी से ही फेस में पिंपल्स वगरा होता है यह मेरा ब्लशान देखो मेरा फेवरेट था मुझे इतना पसंद था इतने शेट इसके बहुत अच्छे थे और इतने पिग्मेंटेट थे मोख्ष ने इसको तोड़ जिया यार मेरा दिल दुग कर लो ना तो अपने जगा पर रखते हो जाता है कल के लिए टेंशन नहीं होता पेस वर्स करके उसके बाद नाइट टाइम का जो भी स्किन केर रूटीन वह मिस्स मत करना आप लोग वह थोड़ा सा करके बस इसके बाद और जादा कुछ नहीं आज के इस व्लोगों में यह